Very very good morning to all of you. तो आज हम सप्लाई पे आ चुके हैं, डिटर्मिनेंट्स ऑफ सप्लाई पे डिस्कशन करेंगे। तो डिटर्मिनेंट्स ऑफ सप्लाई क्या है, सबसे पहले आपने इस बात को अच्छे से जाना और समझा भी लास्ट क्लास में। देखिए, आपने इस बात को अच्छे से लास्ट क्लास में समझा भी था कि कोई भी कमोडिटी हो उसकी सप्लाई अफेक्ट करने के पीछे दो चीजें रिस्पॉन्सिबल होती हैं। लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था कोई भी कमोडिटी हो अगर उसकी सप्लाई अफेक्ट हो रही है, सप्लाई इंक्रीज और डिक्रीज हो रही है, सप्लाई में किसी भी तरह के कोई चेंजेस आ रहा है, तो उसके पीछे दो चीजें रिस्पॉन्सिबल हो सकती हैं। एक तो उसकी प्राइस की वजह से ही सप्लाई में चेंज आ रहा हो, जो कि आपने लॉ ऑफ सप्लाई में पढ़ा भी है कि प्राइस जब इंक्रीज हो जाता है तो सप्लाई भी इंक्रीज हो जाएगा, और जब प्राइस डिक्रीज होगा तो सप्लाई भी डिक्रीज हो जाएगा। ये आपने अच्छी तरीके से लास्ट क्लास में समझा था। लेकिन कई बार ऐसी सिचुएशन भी क्रिएट होती है जहां पर प्राइस का खुद का कोई रोल नहीं होता है, प्राइस कांस्टेंट होता है और किसी और वजहों से सप्लाई इंक्रीज या डिक्रीज होती है। उन वजहों को मैंने नाम दिया था अदर फैक्टर। लेकिन आपके माइंड में ये सवाल था लास्ट क्लास में कि अदर फैक्टर में सर कौन से फैक्टर्स हैं। तो आइए आज की क्लास में सबसे पहले हम डिटर्मिनेंट्स ऑफ सप्लाई में, मतलब कि सफा-, सप्लाई को इंक्रीज और डिक्रीज या सप्लाई को अफेक्ट करने के पीछे जो जो चीजें रिस्पॉन्सिबल है उनके बारे में हम यहाँ पर अभी आज समझेंगे। देखिए, तो सबसे पहले डिटर्मिनेंट्स ऑफ सप्लाई में क्या आता है, price of product. Price of the product, price of the product क्या होता है? प्राइस ऑफ प्रोडक्ट का मतलब ये हुआ आपका कि कमोडिटी के खुद की प्राइस की वजह से ही उसकी सप्लाई अफेक्ट होती है। फॉर एग्जाम्पल, जैसा कि हमने समझा था कि प्राइस है और सप्लाई है, और आपने क्या देखा एज अ सप्लायर, जब किसी कमोडिटी की प्राइस इंक्रीज होती है तो सप्लायर को वहां पर प्रॉफिट ज्यादा नजर आता है, तो सप्लायर क्या करता है, उस चीज का प्रोडक्शन बढ़ा देता है और उसकी सप्लाई बढ़ जाती है। और जब प्राइस कम हो जाता है तो कहीं ना कहीं उसको प्रॉफिट मार्जिन कम हो जाता है, तो इसलिए उसका प्रोडक्शन कम करता है, दूसरी चीज को प्रोडक्शन करने लग जाता है तो उसकी सप्लाई कम हो जाती है। तो बेसिकली खुद का प्राइस रिस्पॉन्सिबल है। When there is an increase in the price of product and if it is more than the marginal cost of the production, it, uh, it enables the firm to earn a excess profit by selling at the higher price. So there is an increase in the supply of the product which causes the rightward shift of the supply curve. और आपके पास पे ये क्लियर है, इसमें र-, अ, राइटवर्ड शिफ्ट नहीं होता है, इसमें मूवमेंट होता है। ये चीजें गलत लिखी हुई हैं।
हाँ जी, टेक्नोलॉजी कंडीशन, अब जो भी आप पढ़ोगे इसके प्राइस के अलावा वो सारी चीज़ें अदर फैक्टर में आएंगी। तो अदर फैक्टर की चीज़ें मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि ऐसी क्या प्राइस कांस्टेंट है और दूसरी चीज़ों में ऐसा क्या चेंज आ जाए जिससे कि सप्लाई में चेंजेस आ जाए। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको ये बात कह रहा हूँ अदर फैक्टर के बारे में। अब यहाँ से आपका शुरू हो जाता है कि अदर फैक्टर में क्या-क्या आपको पढ़ने को मिलेगा। मैं बार-बार कह रहा था आपसे क्या कि सप्लाई चेंज होता है दो वजहों से, प्राइस ऑफ गिवन कमोडिटी और अदर फैक्टर। तो अब हम यहाँ से अदर फैक्टर पढ़ने जा रहे हैं। तो जब अदर फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है तो उसके खुद का प्राइस क्या है, प्राइस ऑफ गिवन गुड्स क्या है, price of given goods constant होगा। तो अब कमोडिटी की प्राइस और उसकी सप्लाई की मैं बात कर रहा हूं, तो प्राइस तो नो चेंज कांस्टेंट बताऊंगा मैं प्राइस को, बट सप्लाई मैं आपको इंक्रीज और डिक्रीज करके बताऊंगा। अब जो भी चीजें रिस्पॉन्सिबल होंगी उसको बोलेंगे due to other factor, due to other factor. अब यहां पे देखें, technology progress creates positive approach in the supply of the particular product. अगर किसी भी प्रोडक्ट की टेक्नोलॉजी अगर इंप्रूव हो जाए, प्रोग्रेस हो जाए, तो उसकी सप्लाई क्या हो जाएगी, सप्लाई उसकी बढ़ जाएगी। मैं एक एग्जांपल के लिए मैं आपको समझा रहा हूं कि मान लीजिए एक टाइम पर मैं व्हाइट बोर्ड पर आ, पढ़ा रहा था। तो जब मैं व्हाइट बोर्ड पर टीच कर रहा था तो वहाँ पर मुझे ये जो सारी थ्योरी है या फिर जो पॉइंट्स है, मैं वहाँ पर मैं लिखता था इन पॉइंटों को। और जब मैं इन पॉइंट्स को लिखता था तो उस समय क्या होता था कि एक घंटे में मैं जितना मटेरियल डिलीवर कर पा रहा था, आज की डेट पे चीज़ें लिखी हुई रहती हैं और आज की डेट पर मैं इसको समझा कर करके, पढ़ा कर करके और जल्दी से रीड कर करके मैं आगे बढ़ सकता हूँ। तो आज के टाइम पर, आज के डेट पर उतने ही टाइम में मैं उससे ज़्यादा कंटेंट डिलीवर कर पा रहा हूँ। तो क्या हुआ, अगर टेक्नोलॉजी इंप्रूव हो गई, प्रोग्रेस हो गई, इससे तो फिर मेरी जो सप्लाई है वो क्या हो गया, वो सप्लाई बढ़ गई। ये बात समझते हैं, क्लियर है? तो टेक्नोलॉजी प्रोग्रेस करने से क्या होता है, टेक्नोलॉजी प्रोग्रेस और इंप्रूव करने का ये मतलब होता है कि अब उतने ही समय में या उतने ही रॉ मटेरियल से या उतने ही रिसोर्सेज से पहले से ज़्यादा आउटपुट देना, इसको हम बोलते हैं टेक्नोलॉजी प्रोग्रेस। कि अब आप अपना आउटपुट तो उतना ही लगा रहे हो, जैसे मान लीजिए पहले एक गन्ने का रस जो है हाथ से घुमा कर करके मशीन से निकाला जाता था, लकड़ी की एक मशीन हुआ करती थी, उसमें गन्ना डालते थे और हाथ से घुमाते थे। लेकिन आज के डेट पर वो मशीनरी आ गई है, अब गन्ना डालेंगे इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, वो अच्छी तरीके से उससे जो है रस निकाल देगा। तो आज पहले जितने गन्ने से जितने लीटर आप जो है इसका जूस निकलता था, आज सेम उतने गन्ने से उससे ज़्यादा लीटर जूस निकल जाता है। तो सेम रिसोर्स से, सेम आपके पास फैक्टर से पहले से ज़्यादा प्रोड्यूस करना, उसको बोलते हैं टेक्नोलॉजी आपका इम्प्रूव करना, प्रोग्रेस करना। अगर टेक्नोलॉजी वीडियो, अ, के साथ कितने बच्चों का इशू चल रहा है? कुछ बच्चे कह रहे हैं वीडियो रुक गई है, बताइए जरा, किसी बच्चों के साथ में इशू है क्या? क्लियर है, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, फिर वो आपका अपना नेट इशू हो सकता है। हाँ जी, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जब टेक्नोलॉजी इंप्रूव होता है, प्रोग्रेस होता है, तो अब फर्म पहले से ज़्यादा सप्लाई कर सकती है सेम आउटपुट में। तो यहाँ पर उसका प्राइस रिस्पॉन्सिबल नहीं है, प्राइस उसका कांस्टेंट है, कोई अदर फैक्टर की वजह से सप्लाई बढ़ रहा है। तो आप एक बात समझिएगा, जब भी रिस्पॉन्सिबल अदर फैक्टर होता है तो वहां पर क्या होता है, शिफ्टिंग होती है। तो अगर टेक्नोलॉजी ने प्रोग्रेस करा, सप्लाई बढ़ेगा, जब सप्लाई बढ़ेगा तो सप्लाई कर्व राइटवर्ड चला जाएगा। मेरी बात समझें, क्लियर है? तो अदर फैक्टर की वजह से कर्व पे क्या होता है, मूवमेंट होता है। तो एक बात हम हमेशा आप समझिएगा इस बात को, मैं दो चीजें बना देता हूं आपको कि due to other factor, due to other factor, ठीक है। सबसे पहले आपको पता है कि कर्व की शिफ्टिंग होती है जब सप्लाई आपकी इंक्रीज होगी, तो सबसे पहले इंक्रीज इन सप्लाई या rightward shift in supply curve, बात एक ही है। पहले आप जनरली एक प्राइस और एक सप्लाई सेट कर लीजिए, price, quantity, origin, Y, X, और ये क्या है, सप्लाई। और हमारे पास में प्राइस, क्वांटिटी, ठीक है जी। अब यहाँ पर आप इस बात को देखिए और इस बात को आप यहाँ पर समझने की कोशिश भी करें कि क-, हमेशा ध्यान रखना कि इंक्रीज इन सप्लाई हो, इंक्रीज इन सप्लाई हो ये, या फिर राइटवर्ड शिफ्ट इन सप्लाई कर्व हो, बात क्या है, बात एक ही है।
तो राइटवर्ड शिफ्ट होगा तो सेम प्राइस पर ही आप देख पा रहे हैं कि सप्लाई आपको ज़्यादा नजर आएंगे। आप देखिए इस बात को जरा समझिए, यहां पर क्या हो रहा है, आप सेम प्राइस पर ही अब आपके सप्लाई ज़्यादा है, तो ये rightward shift in supply curve हो गया है। तो अपने एग्जाम्स में क्लियरली मेंशन हो, एग्जामिनर को तो यही नहीं पता लग पाता कि आप राइट शिफ्ट कर रहे हो लेफ्ट शिफ्ट कर रहे हो, तो इसलिए डॉटेड बना दिया करो इसको थोड़ा सा, और आप इस तरीके का आप मार्क भी कर दो। तो आप हमेशा कभी भी ध्यान रखना कि टेक्नोलॉजी अगर इम्प्रूव होगी, टेक्नोलॉजी अगर प्रोग्रेस होगी तो सप्लाई इंक्रीज होगी, सप्लाई कर्व राइटवर्ड जाएगा, क्योंकि यहाँ पर रिस्पॉन्सिबल कौन है, अदर फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है। तो शिफ्टिंग होती है कर्व की। अगर वही टेक्नोलॉजी बैकवर्ड हो गई, क्लियर है, कुछ टेक्नोलॉजी बैन हो गई किसी वजह से, तो उस सिचुएशन में आपके पास में जो है आपका सप्लाई जो है वो क्या हो जाएगा, वो आपका नेगेटिव हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है। अब आप यहां देखिएगा, अगर डिक्रीज इन सप्लाई की मैं बात करता हूं तो बात करते हैं decrease in supply, decrease in supply, और इसको आप ये भी कह सकते हो leftward shift, shift in supply curve. इसको आप ये भी कह सकते हो leftward shift in supply curve. ये मेरे पास में क्या है, ये मेरे पास में सप्लाई कर्व है। पहले जनरली एक सप्लाई कर्व बना लीजिए, origin Y supply X price quantity. ठीक है जी, तो बात करते हैं यहाँ पर प्राइस की, यहाँ पर बात करते हैं सप्लाई की, और आगे हम बात करें leftward shift in supply curve.
डिक्रीज इन सप्लाई की, तो ये रहा आपका। तो सेम प्राइस पर आप देख पा रहे हैं कि सप्लाई आपकी कम हुई है। क्लियर है? तो यहाँ सप्लाई कर्व क्या हुआ आपका, S1 और S1, और यहाँ पर आपका लेफ्टवर्ड शिफ्ट हुआ। तो हमेशा ध्यान रखिएगा अदर फैक्टर की वजह से सप्लाई कर्व शिफ्ट होता है। अब शिफ्ट तो दो ही वे है, या तो राइट या तो लेफ्ट। अगर सप्लाई इंक्रीज हो रहा है तो राइटवर्ड, और सप्लाई डिक्रीज हो रहा है तो लेफ्टवर्ड। तो आप कह सकते हैं अगर टेक्नोलॉजी अगर आप प्रोग्रेस होगी तो राइटवर्ड सप्लाई कर्व शिफ्ट हो जाएगा, और इस पर अगर इनवर्स इफेक्ट आया टेक्नोलॉजी के ऊपर तो हमारा सप्लाई कर्व जो है वो लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो जाएगा। तो कई बार आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि आ, जैसे कि मेरे सामने मैंने क्वेश्चन ही क्या बनाया था, क्वेश्चन ये बनाया था मैंने, explain the reason behind the shift in supply curve. तो सप्लाई कर्व के शिफ्ट के पीछे रीजन अदर फैक्टर होता है, जैसे टेक्नोलॉजी कंडीशंस होगी। तो क्या पड़ता है, technology progress creates positive approach in the supply of a particular product, it decrease the cost per unit and the increase the productivity of the given factor inputs the production. This leads to making the production of the particular goods more profitable. So the increase in the supply of the production which causes the rightward shift in the supply curve. Clear है? अब, अब बात आती है इनपुट्स प्राइस। इनपुट्स को क्या बोलते हैं बेसिकली? फैक्टर। इनपुट्स क्या होते हैं? इनपुट्स होते हैं फैक्टर, ठीक है, या फिर आप एक तरीके से रॉ मटेरियल ले लीजिए, रॉ मटेरियल आप बोल दीजिए, इसको आप क्या बोलेंगे? इनपुट्स बोलेंगे। तो आप कई बार क्या होता है, जैसे मान लीजिए गन्ना सस्ता हो गया, मेरा काम है मैं बिस्किट बनाता हूँ, जब मैं बिस्किट बनाता हूँ तो मुझे आटे के भी ज़रूरत पड़ेगी, गेहूँ की भी ज़रूरत पड़ेगी और मुझे चीनी की भी ज़रूरत पड़ेगी, दोनों काम है। या फिर चलिए सबको छोड़िए, मैं जो है चीनी मिल चलाता हूँ, ठीक है ना, तो जो चीनी का मैं एक मिल चलाता हूँ, मेरी एक फैक्ट्री है, इसमें मैं चीनी बनाता हूँ और चीनी बनाने के लिए मुझे ज़रूरत है गन्ने की। तो एक बार बताइए, जब गन्ना ही पीछे से सस्ता हो जाएगा, गन्ने की प्राइस अगर इनपुट्स की प्राइस ही अगर डिक्रीज हो जाएगी, तो आप बताएँ जरा मेरा कॉस्ट अब उसको बनाने का काम आएगा ही नहीं आएगा। मेरा प्राइस ये है, मेरा कॉस्ट, एग्जाम्पल के समझिएगा प्रॉफिट होता क्या है। सबसे पहले यहाँ तक मान लीजिए मेरा कॉस्ट है और ये मेरा क्या है, ये मेरा सेलिंग प्राइस है। तो जो मैं बेच रहा हूँ, जो बीच का जो गैप आ गया, मैं बेच इतने में रहा हूँ, तो इतना तो कॉस्ट मेरा अफोर्ड करना पड़ रहा है। ये वाला जो सेक्शन है ये मेरा प्रॉफिट आएगा। क्लियर है? अगर मान लीजिए मेरा कॉस्ट कम हो जाए, इसी में अगर मैं बात करूं कि मेरा कॉस्ट कम हो जाए, दिस वन, मेरा कॉस्ट इतना हो जाए और मैं बेच उसी प्राइस पर रहा हूं, मैंने प्राइस में कोई चेंज नहीं करा, तो अब आप देखेंगे कि मेरा अब प्रॉफिट क्या हो जाएगा, ज़्यादा होगा या नहीं होगा मेरा प्रॉफिट।
तो इसलिए जब प्राइस ऑफ इनपुट्स डिक्रीज हो जाता है तो एक प्रोड्यूसर के लिए उसकी लागत, उसकी कॉस्ट क्या हो जाती है, कम हो जाती है। और जब कॉस्ट कम हो जाती है और उसी रेट पे बेचे तो प्रॉफिट ज़्यादा हो जाता है। जब प्रॉफिट ज़्यादा हो जाता है तो वो मोटिवेटेड हो जाता है और उस प्रॉफिट से या तो वो एक्स्ट्रा सप्लाई में लगा देता है या फिर और नए फर्म इंटरेक्ट होकर के उसकी सप्लाई में इन्वॉल्व हो जाते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि इसकी सप्लाई बढ़ जाती है। तो अगर प्राइस ऑफ इनपुट्स डिक्रीज होगा तो कॉस्ट भी कम होगा, और कॉस्ट कम होगा तो प्रॉफिट ज़्यादा होगा, प्रॉफिट ज़्यादा होगा तो सप्लाई ज़्यादा होगी, और सप्लाई ज़्यादा होगी तो सप्लाई कर्व राइटवर्ड शिफ्ट होगा। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? तो राइटवर्ड शिफ्ट होने का एक कारण दे चुका हूँ, टेक्नोलॉजी प्रोग्रेस। दूसरा कारण मैं देख रहा दे, दे रहा हूँ decrease in price of inputs rightward. और लेफ्टवर्ड शिफ्ट होने का मैं रीजन दे रहा हूँ कि नेगेटिव इफेक्ट ऑन टेक्नोलॉजी और increase in the price of inputs. अगर इनपुट्स के प्राइस बढ़ जाएं तो आप परफेक्ट कंपटीशन, इतना जबरदस्त कंपटीशन होने की वजह से आप अपने प्रोडक्ट की प्राइस को नहीं बढ़ा सकते हो। तो प्राइस अगर आपका इनपुट्स के प्राइस बढ़ गए तो कहीं ना कहीं आपके जो है प्रॉफिट का जो है आपका कॉस्ट बढ़ेगा और आप बेच उसी रेट पर है तो आपका प्रॉफिट मार्जिन कम होगा। उससे आप क्या करेंगे, डिमोटिव हो जाएंगे और सप्लाई आपकी तरफ से क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं तो राइटवर्ड शिफ्ट होने के पीछे रीजन अलग है, लेफ्ट का लेफ्टवर्ड शिफ्ट होने के पीछे रीजन अलग है। यहाँ पर टेक्नोलॉजी प्रोग्रेस बोलोगे, यहाँ पर negative effect of the technology बोलोगे, यहाँ decrease in the price of inputs बोलोगे, यहाँ पर increase in the price of inputs बोलोगे। मेरी बात समझ रहे हैं? तो सवाल में पढ़ लेना कि वो इंक्रीज के रीजन पूछ रहा है या डिक्रीज के। आप सिर्फ प्राइस ऑफ इनपुट्स नहीं बोल सकते। अगर वो इंक्रीज का बोल रहा है तो decrease in the price of inputs बोलना पड़ेगा। अगर वो लेफ्टवर्ड शिफ्ट होने की बात कर रहा है तो increase in the price of inputs लिखना पड़ेगा। इन छोटी छोटी बातों का आप जो है क्लियर है, ध्यान रखना। तो इनपुट्स प्राइस अच्छे से समझ में आपको आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन जरा समझते हैं हम। नंबर ऑफ सेलर्स, ऑब्वियसली जब नंबर ऑफ सप्लायर्स जब मार्केट के अंदर बढ़ जाएंगे तो आपकी सप्लाई बढ़ जाएगी, और नंबर ऑफ सेलर अगर मार्केट में किसी प्रोडक्ट को लेकर के कम हो जाएंगे तो आपकी सप्लाई कम हो जाएगी। तो यहाँ पर फिर से राइटवर्ड शिफ्ट होने के पीछे आप एक रीजन दे सकते हो कि जब नंबर ऑफ सप्लायर किसी प्रोडक्ट के मार्केट में बढ़ते हैं तो सप्लाई बढ़ेगी। एग्जाम्पल के लिए मैं बार बार एक एग्जाम्पल लेता ही हूँ। जैसे मान लीजिएगा कि सिचुएशन के अकॉर्डिंग कोविड के महामारी के समय में जो है आ, मास्क, सैनिटाइज़र या मेडिसिन या ऑक्सीजन सिलेंडर की नीड हुई थी, तो उस समय जो है नंबर ऑफ फर्म्स इसके अंदर इन्वॉल्व हो गए थे, नंबर ऑफ सेलर इसमें आ गए थे, जिसकी वजह से इसकी सप्लाई फिर कुछ समय के बाद जो इकोनॉमी में ज़्यादा देखने को मिली। The number of seller in a market has the significant impact of supply when the more firms enter a market to specific goods and services, supply increase, that is the supply curve shift in the rightward. ठीक है ना। Meanwhile when the firms exit the market, supply decrease, then the supply curve shift in the to the left. समझ में आया आपको ये?
Natural and social factors भी कई बार इंपैक्ट पड़ता है। मान लीजिए कहीं पर आपदा आ गई, जैसा कि आपने देखा था कि अभी कुछ समय पहले नेपाल में एक बहुत बड़ा भूकंप आया था, तो वहाँ पर क्या हुआ कि वहाँ पर जो है, आ, रिसोर्सेज को काफ़ी नुकसान पहुँचा, चाहे वो ह्यूमन रिसोर्स हो, चाहे वो लैंड हो, चाहे वो लेबर हो, चाहे वो कैपिटल हो, चाहे वो एज अ एक एंटरप्रेन्योर हो उस समय पे, तो एज अ रिसोर्स को नुकसान पहुँचा था, जिसकी वजह से क्या हुआ था कि सप्लाई कुछ समय के लिए वहाँ पर कम हो गई थी, डिक्रीज हो गई थी। तो जब आप नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है नेचुरल एंड सोशल फैक्टर्स का, तो हमारी सप्लाई कम होती है और सप्लाई कर्व लेफ्टवर्ड जाता है। और जब पॉजिटिव इफेक्ट पड़ता है इन्हीं चीज़ों का, ठीक है, तो सप्लाई हमारा जो है वो राइटवर्ड शिफ्ट हो जाता है। तो there are always a number of natural and the social factor that the affect supply. They can either affect how much output seller can produce और how much they want to produce. Whenever one of those factors causes supply to decrease, the supply curve shift to the left. कुछ फैक्ट्री सप्लाई कम होती है, सप्लाई कर्व लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है ना, क्लियर है। Change in supply, change in quantity supply तो हम लास्ट क्लास में पढ़ चुके थे, वही बात जो भी मैंने पढ़ा है। और एक इसके अलावा कुछ पॉलिसी और है। एक है पॉलिसी हमारे पास में गवर्नमेंट पॉलिसी। गवर्नमेंट पॉलिसी क्या होती है? गवर्नमेंट पॉलिसी का मतलब है कि कई बार गवर्नमेंट किसी भी एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री को लेकर के फेवरेबल पॉलिसी बना देती है, टैक्स में छूट दे दे देती है और थोड़ा सा जो है रिलायबल, थोड़ा सा जो है लिबरल हो जाती है उसको लेकर करके। तो वहाँ पे कहीं ना कहीं जैसे कि मान लीजिए फर्टिलाइज़र को लेकर के, चलिए मान लीजिए एलपीजी को लेकर करके, जो कि कहीं ना कहीं नेसेसरी है गरीब लोगों के लिए, तो इस टाइप की इंडस्ट्री को लेकर के जो गवर्नमेंट है वो क्या करती है कि थोड़ी सी लिबरल हो जाती है, थोड़ा सा इस टैक्स के अंदर छूट भी देने की कोशिश करती है। तो यहाँ पर favourable change in government policy बोलोगे एक फर्म के लिए, उस फर्म के लिए कि उस फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से गवर्नमेंट ने एक फेवरेबल जो है पॉलिसी में चेंज कर दिया, और उसका इम्पैक्ट ये आएगा कि कहीं ना कहीं वो जो एंकरेज हो जाएँगे और उससे उनकी जो है सप्लाई, टैक्स कम होगा तो ऑटोमेटिक उनका प्रॉफिट ज़्यादा जाएगा, इससे वो सप्लाई इंक्रीज कर देगा, सप्लाई कर्व राइटवर्ड शिफ्ट हो जाएगा। बट कई बार गवर्नमेंट का नेगेटिव जो है आप एक अगेंस्ट में भी चेंजेस आ जाता है, किसी प्रोडक्ट को लेकर के टैक्स रेट एकदम से टैक्स स्लिप में उसको बढ़ा देते हैं या फिर उसके प्रोडक्शन पे कॉस्ट लगा देते हैं या बैरियर लगा देते हैं, तो वहाँ पर उस टाइप की इंडस्ट्री की जो है सप्लाई क्या हो जाती है, कम हो जाती है, सप्लाई कर्व लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो जाता है। क्लियर है, समझे? तो ये कुछ चार पांच बातें हैं, तो अदर फैक्टर में भी आप, आप बहुत सारी बातें बता सकते हो। अब बात करता हूं यहां पर मैं किस बात के, equilibrium price, equilibrium price, equilibrium price की बात करें क्वेश्चन इसमें डाले नहीं है, देखिएगा, समझिए जरा equilibrium प्राइस क्या होता है, अच्छे समझिएगा इस बात को। Equilibrium प्राइस जिसको हम हिंदी में कहते हैं संतुलन कीमत, ठीक है ना, क्लियर है जी? पहले बताइए यहां तक चीजें अभी तक आपको क्लियर है या नहीं है? हाँ जी, चलिए बात करते हैं यहाँ पर हम equilibrium प्राइस की, संतुलन कीमत की। देखिए सब सारी क्लासेस पिछली क्लासेस से कनेक्टेड रहती हैं, अगर पीछे की कोई क्लासेस अगर आपके मिस है या फिर आपने उसको रिवीजन नहीं लिया तो समझने में आपको प्रॉब्लम आएंगी ही आएंगी, ठीक है। अब संतुलन कीमत जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये खुद मैं डिमांड और सप्लाई से ही समझाऊंगा, डिमांड सप्लाई की हेल्प से ही मैं बताना है। तो अगर हमने डिमांड और सप्लाई को अच्छे से नहीं समझा या उसको रिविजन नहीं किया एक बार, तो वो फिर इस पर भी उसका इफेक्ट देखने को मिलेगा। सारा एक सीक्वेंस की तरह चलता है। शाम का बैच में प्रोडक्शन फंक्शन आपको जो जैसे क्लासेस में दे ही रहा हूँ, तो अगर आपने उस क्लासेस को अगर आपने नेग्लेक्ट कर दिया तो फिर आगे आपको कॉस्ट भी समझ में नहीं आएगा। तो सारी क्लासेस को देखिएगा, कोशिश है जल्दी से हम जो है अपने सिलेबस को टाइम पे ख़त्म करेंगे, तो फिर मैं आपको रिवीजन भी करवाऊंगा। रिवीजन के केसेस में क्या होगा कि मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के अलग-अलग फोल्डर बना दूंगा अपने वीडियो को और अपने क्वेश्चंस के साथ में, कि चैप्टर वन का ये, आ, वीडियोस है और ये इसके क्वेश्चंस है, बस आप इस क्वेश्चंस को देख लीजिए। तो वहाँ पर आपका एक तरीके से क्या चलेगा, आपका रिवीजन चलेगा। लेकिन फिर भी मैं कह रहा हूँ कि पेपर में बना नहीं रहा, फुल कोर्स कर करके चलिए आप, आपके लिए बेस्ट रहेगा। और इसमें से भी कुछ शॉर्ट करना की कोशिश मैं जरूर करूँगा।
चलिए equilibrium प्राइस की बात करते हैं जी। equilibrium प्राइस का मतलब क्या होता है? संतुलन कीमत। संतुलन कीमत का मतलब ये होता है, इसको आप संतुलन नहीं बोलेंगे, इसको भी संतुलन नहीं बोलेंगे। अगर ये ऐसे से चल रहा है, संतुलन नहीं है। संतुलन का मतलब ये हो गया ये अपनी जगह पर स्थिर हो गया, नहीं तो ये ऊपर जाएगा और नहीं ये नीचे आएगा, ये अपनी जगह पर स्थिर हो गया। इसको हम क्या बोलेंगे? इसको हम बोलेंगे संतुलन। मेरी बात समझे? तो संतुलन का मतलब होता है कि ऐसी प्राइस की बात कर रहे हैं, equilibrium प्राइस, एक ऐसी प्राइस की बात कर रहे हैं जिसमें कि जनरली शॉर्ट रन के अंदर चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा, ना ही वो बढ़ता हुआ नजर आएगा, ना ही वो घटता हुआ नजर आएगा, वो एक जगह पर जाकर के वो स्थिर हो जाएगा, उसे हम बोलते हैं equilibrium price. But actual economy के पॉइंट ऑफ व्यू से डेफिनेशन क्या है उसको समझते हैं। चलिए अब एक बात बताइए कि अगर आप परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में हैं तो परफेक्ट कंपटीशन मार्केट वो मार्केट जिसमें कि ह्यूज नंबर ऑफ फर्म्स होती हैं, वो प्रोडक्ट जिसके कि बहुत सारे सप्लायर होते हैं और जिसके बायर्स भी बहुत ज़्यादा होते हैं। एग्जाम्पल के लिए पेप्सी एंड कोक आप एग्जाम्पल ले सकते हैं। इसके कितने फर्म्स हैं, आप कितने बेचने वाले हैं, गली मोहल्ले में, दुकान पे, पटरियों पर बहुत ज़्यादा सप्लायर है और कंज्यूमर भी कितने हैं, बहुत ज़्यादा है। तो इस तरीके की हम जो है आ, आ, मार्केट को हम बोलते हैं परफेक्ट कंपटीशन मार्केट। अगर आप परफेक्ट कंपटीशन मार्केट के अंदर अगर आप एंट्री मारते हो, अगर ऐसा कोई प्रोडक्ट को आप बेचना चाहते हो, तो क्या जैसे कि एक समोसे वाला अपने हिसाब से समोसे का प्राइस डिसाइड कर लेता है, as a supplier price maker होता है। एक समोसे वाला कोई पाँच के भी समोसे बेच रहा है, कोई बीस के भी समोसे बे-, समोसे बेच रहा है, तो एज अ सप्लायर आप जो है प्राइस मेकर हो जाते हैं, प्राइस को आप बना सकते हैं। एक छोले भटूरे वाला भी कोई सत्तर रुपये अस्सी रुपये प्लेट छोले भटूरे बेच रहा है, तो कोई पंद्रह बीस रुपये प्लेट छोले भटूरे भी बेच रहा है, तो वो भी अपने प्रोडक्ट की प्राइस डिसाइड कर लेता है। लेकिन परफेक्ट कंपटीशन मार्केट के अगर आप प्रोडक्ट को बेचोगे, लाइक पेप्सी को बेचोगे, तो क्या उस पेप्सी की प्राइस आप अपने हिसाब से आप रख सकते हो? आप बोलोगे नहीं मेरी पेप्सी है भैया, मेरी दुकान है, मैं पचास की बेचूंगा, तो क्या आप बेच पाओगे? बिल्कुल नहीं बेच पाओगे। क्यों? क्योंकि बिल्कुल होमोजीनियस प्रोडक्ट, मतलब बिल्कुल सिमिलर प्रोडक्ट दूसरा भी कम रेट पर बेच रहा है। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ छोले भटूरे की, मैं बात करता हूँ समोसे की, तो इसमें क्वालिटी का फ़र्क आ जाता है, तो प्राइस में फ़र्क करने से भी आप वहाँ पर बात बन जाती है। अगर क्वालिटी आपने अच्छी दे दी तो ज़्यादा प्राइस भी अगर आप रख देते हैं तो कस्टमर उसको पे करेगा। लेकिन जो परफेक्ट कंपटीशन के प्रोडक्ट होते हैं वो होमोजीनियस होते हैं, मतलब कि टेस्ट में, कलर में, वेट में, पैकिंग में, सब चीज़ों में बिल्कुल सेम रहते हैं। तो यहाँ पर as a supplier price maker नहीं होता है, वो प्राइस बना नहीं सकता है, वो सं-, वो कीमत का निर्धारक नहीं होता है, वो कीमत का स्वीकारक होता है। प्राइस मेकर नहीं होता है, प्राइस टेकर होता है। वो प्राइस को बना नहीं सकता है, प्राइस डिसाइड नहीं कर सकता है इन, इन प्रोडक्ट के, वो उसे प्राइस को एक्सेप्ट करना पड़ता है।
जिस रेट पर मार्केट में चीजें बिक रही हैं आपको भी उस रेट पे बेचना पड़ेगा। आप प्राइस मेकर नहीं हो, आप प्राइस टेकर हो, आप कीमत निर्धारक नहीं हो, आप कीमत स्वीकारक हो, आपको स्वीकार करके बेचना पड़ेगा। पहली बात तो समझ में आ गया कि परफेक्ट कंपटीशन मार्केट के अंदर प्राइस जो है वो सप्लायर डिसाइड नहीं करता। एक बात क्लियर है आपको? चलिए दूसरी बात करते हैं हम कंज्यूमर की। आप एक कंज्यूमर है और आप बोलते हैं कि भैया पेप्सी यार थोड़ा सस्ता लगा लो, दस पेप्सी ले लूंगा तो क्या सस्ता लगा देगा? बिल्कुल भी नहीं। क्लियर है? चाहे क्वांटिटी कम लो या ज़्यादा लो, प्राइस आपका चेंज नहीं होगा। तो एक कंज्यूमर भी इसकी प्राइस को अफेक्ट नहीं कर सकता है। तो सवाल यह है कि जब एक सप्लायर इसके प्राइस को डिसाइड नहीं कर पा रहा है, एक कंज्यूमर इसके प्राइस को डिसाइड नहीं कर पा रहा है, तो प्राइस डिसाइड हो कहाँ से रहा है ये? तो ये प्राइस कहाँ से डिमांड हो रहा है? ये डिमांड एंड सप्लाई के फोर्स से डिसाइड हो पा रहा है। अब आप कहोगे सर डिमांड एंड सप्लाई का फोर्स क्या है? हाँ जी देखिए जरा, सबसे पहले हम बात करते हैं प्राइस कैसे डिसाइड होगा। दिस वन, ये एक डिमांड एंड सप्लाई के फोर्स से, ये डिमांड कर्व बना दिया मैंने, ये मैंने एक सप्लाई कर्व बनाया है, ठीक है जी। और ये जहाँ इंटरसेक्ट कर रहे हैं यहाँ पर लेकर आइए और यहाँ से आप नीचे लेकर के आइए। चलिए इसका नाम दे देते हैं पहले हम। ये ओरिजिन है, क्वांटिटी है, प्राइस है, डिमांड कर्व है और ये पॉजिटिव स्लोप का आपका सप्लाई कर्व है, वाई एक्सिस है, एक्स एक्सिस है और यहाँ पर हम वाई एक्सिस पर प्राइस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एक्स एक्सिस पर हम जो है क्वांटिटी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। क्लियर है जी? अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि आपके पास में प्राइस, क्वांटिटी और आपके पास में सारी चीज़ें तो आपके पास में आ गई हैं। क्लियर है? प्रोडक्शन फंक्शन की तीन क्लासेस हो गई हैं। हाँ जी, तो यहाँ पर आप देखिएगा, अब सबसे पहले मान लीजिए कि डिमांड एंड सप्लाई है। मान लो कि खैर इसको हम equilibrium प्राइस कहते हैं, इसको equilibrium प्राइस कहते हैं क्योंकि जिस प्राइस पर डिमांड को देखो, डिमांड कर्व को टच कर करके आप नीचे आओ तो ये डिमांड कितनी है, दिस वन, ये डिमांड है, ठीक है। और इस प्राइस पर अगर आप इसी प्राइस पर सप्लाई को टच करो, सप्लाई को भी यहीं पे टच कर रहा है, तो सप्लाई कितनी है, ये आपकी सप्लाई है। तो आप कह सकते हो कि इस प्राइस पर डिमांड एंड सप्लाई क्या है, इक्वल है, डिमांड और सप्लाई इक्वल है। तो जिस प्राइस पर डिमांड और सप्लाई इक्वल होता है वो पॉइंट आपका, वो आपका एक equilibrium प्राइस होता है। इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम कहते हैं equilibrium प्राइस और इसको हम कहते हैं इक्विलिब्रियम पॉइंट। अब आपका सवाल ये है, अगर आपका सवाल ये कि सर चलिए डिमांड और सप्लाई अगर इक्वल नहीं होगा तो ऐसा क्या हो जाएगा, तो वो भी देख लेते हैं जरा। मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको। बस मान लीजिए कि ये है, अगर आप इस प्राइस को ना रख कर करके अगर आप इससे ऊपर कोई प्राइस पे जाते हो, तो आप इससे ऊपर किसी प्राइस पे जाते हैं तो ये डिमांड कर्व को टच कर दिया तो आपका ये डिमांड बन गया, ये डिमांड का लेवल है आपका, मैं नीचे बता रहा हूँ आपको एग्जांपल के लिए वाइट वाले से, ये डिमांड हो गया, ठीक है, Q1। और इस प्राइस पर अगर आप सप्लाई को टच करके नीचे आएंगे तो ये आपके सप्लाई को बताएगा, ठीक है। तो यहाँ तक आपका सप्लाई आ गया। तो आप, आप इस बात को देखिएगा कि ये आपके पास में जो सिचुएशन क्रिएट हुई है, क्या ये आपके पास में एक्सेस सप्लाई की सिचुएशन क्रिएट हुई है या नहीं हुई है। तो ये आपके पास में एक्सेस सप्लाई की सिचुएशन क्रिएट हो गई है। अब बताइए जो एक्सेस सप्लाई आपके मतलब जितनी डिमांड है उससे ज़्यादा सप्लाई है। अब आप एक बात बताइए, जब उससे जितनी डिमांड है अगर उससे ज़्यादा सप्लाई है तो क्या होगा? जो सप्लायर हैं, आपने ऐसे बाजार में गए होंगे जहाँ पर लोग खरीदने वाले तो कम है, बेचने वाले बहुत हैं, तो वो हाथ पकड़ पकड़ करके बेचारे बुलाते रहते हैं, आ जाओ भाई हमसे ले लो, हमसे ले लो सामान। अगर आप कंफ्यूज हो तो वो रेट भी तोड़ने लग जाते हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये हुआ कि जहाँ पर डिमांड कम है और सप्लाई ज़्यादा हो जाती है तो वहाँ सप्लायर में कंपटीशन क्रिएट हो जाता है बेचने के पर्सपेक्टिव से। और जब सप्लायर में कंपटीशन क्रिएट होता है तो वो बे-, बेचेंगे कैसे, वो अपने प्राइस को कम कर करके बेच पाएंगे, तो प्राइस डाउन होती है। और आप अच्छे से इस बात को जानते हैं कि प्राइस अगर आपके पास में डाउन होगी तो इस प्राइस को रख कर करके तो कोई फ़ायदा हुआ ही नहीं, क्योंकि ये प्राइस फिसल कर करके नीचे हो जाएगा। आप एक बात जानते हैं, क्या जानते हैं, जब भी प्राइस डाउन होती है तो डिमांड बढ़ता है और सप्लाई क्या होता है, सप्लाई आपका कम होता है। क्लियर है मेरी बात समझे? तो यहाँ पर एक बात समझिएगा, जब प्राइस डाउन होगी तो डिमांड बढ़ेगा, और डिमांड बढ़ता कब है, डिमांड बढ़ता जब है, एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा, आप जितना डिमांड कर्व पे नीचे आएंगे उतना डिमांड आपका बढ़ता चला जाएगा, क्योंकि नेगेटिव रिलेशन होता है। तो डिमांड अगर बढ़ रहा है तो डिमांड कर्व पे नीचे आना पड़ेगा। तो यहाँ से आप फिसल करके डिमांड कर्व पे आप नीचे आना शुरू कर देंगे। और सप्लाई के केसेस में पॉजिटिव होता है, तो यहाँ पर आप देखिएगा सप्लाई क्या होगी, कम होगी, तो सप्लाई कर्व पर आप नीचे आएंगे तो सप्लाई भी कम होगी, तो सप्लाई कर्व पे भी यहाँ से आप यहाँ आएंगे। और ये मूवमेंट जब तक होता रहेगा जब तक कि आप इक्विलिब्रियम पॉइंट ई पर नहीं पहुंच जाते जहाँ पर डिमांड एंड सप्लाई इक्वल है। इसलिए आपके पास में जब डिमांड एंड सप्लाई इक्वल होती है जिस प्राइस पर, वही प्राइस स्टेबल रह सकती है। अगर आप उससे ऊपर प्राइस रख दोगे तो सप्लाई ज़्यादा हो जाएगी, कंपटीशन क्रिएट होगा, प्राइस कम होगी, डिमांड ज़्यादा होगा, सप्लाई कम होगा, डिमांड कर्व पे डाउनवर्ड मूवमेंट होगा, सप्लाई कर्व पे डाउनवर्ड मूवमेंट होगा। ये मूवमेंट जब तक चलता रहेगा जब तक कि ये अपने equilibrium पॉइंट पर नहीं पहुंच जाए। चलिए, अगर आपका ये मानना है कि चलो सर ये बात तो सब आपकी अच्छी बात है, आप अच्छी अच्छी बात कर रहे हैं, चलिए हमारा मन कर रहा है कि भैया हम प्राइस को जो है कुछ इस तरीके से नीचे रखें। अगर आप नीचे रखोगे तो फिर से मैं आपसे वही बात करूंगा कि ये आपका सप्लाई कर्व को टच कर गया तो इतना आपका सप्लाई है, और ये आपका डिमांड कर्व टच कर रहा है, ये आपका डिमांड है। तो ये वाला जो सेगमेंट है आपका, ये क्या है, ये आपका एक एक्सेस डिमांड हो गया। अब जब आपके पास में एक्सेस डिमांड हो गया तो वहां पर जब आपके नंबर ऑफ कंज्यूमर ज़्यादा है, सप्लाई कम है, तो फिर कंज्यूमर्स को बाय करने के लिए कंपटीशन क्रिएट होगा और यहाँ पर प्राइस क्या होगी, प्राइस इंक्रीज होगी। और जब प्राइस इंक्रीज होगी तो डिमांड डिक्रीज होगी, जब डिमांड डिक्रीज होगी तो डिमांड कर्व पर अपवर्ड मूवमेंट होगा, और जब प्राइस इंक्रीज होगी तो सप्लाई इंक्रीज होगी और सप्लाई कर्व पर अपवर्ड मूवमेंट होगा। क्लियर है? और ये मूवमेंट कब तक होता रहेगा, जब तक कि equilibrium पॉइंट ई पर ना पहुंच जाए। तो एक बात समझ जाइएगा कि जब डिमांड एंड सप्लाई इक्वल होता है वही प्राइस स्टेबल रह सकती है, उससे ऊपर प्राइस में सप्लाई एक्सेस की वजह से प्राइस डाउन जाएगा, उससे नीचे आने पर डिमांड एक्सेस होने की वजह से प्राइस फिर वापस बढ़ जाएगी। तो प्राइस बेसिकली रुकेगी और ठहराव कहाँ आएगा, जहां डिमांड एंड सप्लाई इक्वल है। अगर आपको अभी भी बात समझ में नहीं आया तो एक शेड्यूल से मैं समझाने की कोशिश आपको कर रहा हूं। आप इस शेड्यूल को देख लीजिएगा। देखिए जरा एक शेड्यूल को जरा आप देखने की कोशिश करें, समझने की कोशिश करें। मान लीजिए प्राइस है, डिमांड है एंड सप्लाई है। प्राइस 10, 20, 30, 40, 50। डिमांड जैसे जैसे प्राइस बढ़ती चली जाएगी, जैसे प्राइस बढ़ती जाएगी डिमांड कम होता चला जाएगा, डिमांड कम होता चला जाएगा। और सप्लाई के क्या कहते हैं, प्राइस बढ़ती है, सप्लाई बढ़ती है। अब एक बात देखेंगे अगर आप, तो सबसे पहले आपका equilibrium कहाँ होगा, जहां पे डिमांड एंड सप्लाई क्या है, इक्वल है। क्योंकि इसके ऊपर वाले सिचुएशन पे अगर आप जाते हैं, इस सिचुएशन पे, तो अब आप देखेंगे कि जब आपके पास में इस ऊपर वाले मतलब equilibrium प्राइस से, equilibrium प्राइस से अगर कम वाली प्राइस अगर आप रखते हो तो आप एक चीज़ देखिएगा कि कौन ज़्यादा है, डिमांड ज़्यादा है आपका, तो एक्सेस डिमांड है। तो एक्सेस डिमांड होने की वजह से कंज्यूमर में कंपटीशन क्रिएट होगा और फिर प्राइस बढ़ जाएगी, तो ये प्राइस नहीं रह पाएगी, प्राइस बढ़ेगी। अगर मैं equilibrium प्राइस से, और ये बात मैंने पहले समझा दिया था, equilibrium प्राइस से कम प्राइस रखोगे तो एक्सेस डिमांड होगा और प्राइस फिर बढ़ेगी। अगर equilibrium प्राइस से कम वाले प्राइस अगर आप रखते हो, तो इस केस में क्या हो जाएगा, जो ज़्यादा वाली प्राइस रखते हो तो इस केस में आपका सप्लाई ज़्यादा हो जाएगा और यहाँ पर एक्सेस सप्लाई क्रिएट होगा और एक्सेस सप्लाई की वजह से प्राइस फिर डाउन होगी। तो प्राइस यहाँ पर क्या होगी, प्राइस यहाँ पर प्लस बढ़ेगी, यहाँ पर प्राइस क्या होगी, कम होगी। तो रुकावट प्राइस में ठहराव कहाँ आएगा, यहाँ पर। तो equilibrium प्राइस किसे कहते हैं, जहाँ डिमांड एंड सप्लाई इक्वल होती है उस प्राइस को हम क्या कहते हैं, equilibrium प्राइस कहते हैं। इस बात को आप समझ पाए? तो ये वही बात कर रहा है, equilibrium price of a goods is the price at which the market supply of the goods equals to the market demand for that good. By the market supply we mean the sum of the total supply by all the producer of a goods taken together, whereas the market demand मतलब कि सभी total aggregate demand, this can be better explained with the help of the following schedule. जैसा आपने यहाँ पर देख भी लिया इस चीज को, क्लियर है जी। अब हमारे पास में क्वेश्चन आ गया है कि impact of change in the demand and supply on equilibrium price. ये क्वेश्चन हमारे पास में अब आ गया है कि डिमांड एंड सप्लाई में अगर चेंजेस आता है तो उसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा। तो सबसे पहले आप इस बात को जरा समझिएगा, बेसिकली तीन ही सिचुएशन होता है। अगर बात करें जी हम यहाँ पर किस बात के इम्पैक्ट की, देखें एक बात ध्यान, सिचुएशन तीन सिचुएशन, दो एक सिचुएशन होती है। सिचुएशन नंबर वन क्या होता है इस सिचुएशन में, when demand is greater than supply, demand जब सप्लाई से ज्यादा हो, ठीक है ना, इस सिचुएशन को हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं एक्सेस डिमांड, ठीक है, क्लियर है। इस सिचुएशन में क्या होता है, competition, competition creates among the buyers या अमंग द कंज्यूमर्स, ठीक है। और जब कंज्यूमर में कंपटीशन क्रिएट होता है तो प्राइस क्या होता है, price will be increase, price increase होता है, ठीक है। और जब प्राइस इंक्रीज होता है तो फिर डिमांड क्या होता है, demand decrease, demand decrease and supply इंक्रीज। और जब डिमांड डिक्रीज होता है तो डिमांड कर्व पे क्या होता है? Downward, downward movement along the demand curve and supply, दोनों में सेम डायरेक्शन में मूवमेंट होता है, सॉरी अपवर्ड मूवमेंट होगा ना, क्योंकि डिक्रीज हो रहा है डिमांड तो अपवर्ड मूवमेंट होगा। और and supply curve, supply curve दोनों पे एक ही डायरेक्शन में मूवमेंट होगा, अलग अलग कभी मूवमेंट नहीं होता है, ठीक है। और फिर क्या होगा, ये बात समझ में आया या नहीं आया आपको? जब डिमांड आपका एक्सेस होगा और फिर प्राइस क्या हो जाएगा, ये प्रोसेस कब तक चलता रहेगा? टिल, टिल इक्विलिब्रियम पॉइंट। कब तक चलता रहेगा? Till equilibrium point E, where, whereas demand equals to supply, जहां पर डिमांड एंड सप्लाई इक्वल है। पहले इस बात को समझिएगा क्योंकि थ्योरी लिखने में इन बातों का आपके काम आएगा, ठीक है। तो आप इस बात को जरा समझिए कि जब एक्सेस डिमांड होता है तो क्या होता है। देखिए, जो चीज़ ज़्यादा होगी वही लोग आपस में कंपटीशन करेंगे। तो जब एक्सेस डिमांड है तो डिमांड ज़्यादा है, तो डिमांड करने वाले, डिमांड वाले लोग कौन से होते हैं? डिमांड वाले होते हैं कंज्यूमर, और सप्लाई वाले कौन होते हैं? सप्लायर, ठीक है जी, क्लियर है। तो यहाँ पर जो सी चीज़ ज़्यादा होती है वही कंपटीशन करेंगे। तो डिमांड ज़्यादा है तो कंज्यूमर कंपटीशन करेगा। कंज्यूमर क्यों कंपटीशन कर रहा है? चीज़ों को खरीदने के लिए। तो प्राइस इंक्रीज होगा। जब प्राइस इंक्रीज होगा तो इससे क्या होगा? डिमांड डिक्रीज होगा और सप्लाई इंक्रीज होगा। और आपको पता है आपका सप्लाई अगर इंक्रीज हो रहा है तो दोनों पर एक ही डायरेक्शन मूवमेंट होगा, तो दोनों पर अपवर्ड मूवमेंट हो जाएगा। और दोनों मूवमेंट कब तक होता रहेगा? जब तक कि ये इक्विलिब्रियम पॉइंट ई पर नहीं पहुंच जाए, जहां पर डिमांड एंड सप्लाई क्या इक्वल है। क्या आप इस बात को लिख सकते हो, इस सिचुएशन को लिख सकते हो? पॉइंट नंबर टू, जरा कमेंट करके बताएं, when demand is less, when supply is greater than demand, ठीक है, एक्सेस सप्लाई की सिचुएशन, एक्सेस सप्लाई बता दो मेरे यारों, मेरे दोस्तों, ये बता दो, क्लियर है? जरा इसके बारे में कुछ पॉइंट्स आप इसी को देख देख के आप पॉइंट्स लिख दो, लिखो।
तो यहाँ पर क्या होगा कि एक्सेस क्या है, सप्लाई, तो सब competition creates among the supplier, price will be decrease and demand it will be increase, और सप्लाई भी आपका क्या हो जाएगा, डिक्रीज। और जब आपके पास में सप्लाई, डिमांड एंड सप्लाई पर कहाँ मूवमेंट होगा आपका, ये पहले आप इस बात को पहले आप समझिएगा कि जब आपका सप्लाई एक्सेस है तो दोनों पर डाउनवर्ड मूवमेंट होगा और मूवमेंट जब तक होता रहेगा जब तक कि ये equilibrium पॉइंट ई पर नहीं पहुंच जाए। इस बात को समझ गए। अब मेरा क्वेश्चन क्या है उस बात को समझिएगा। Impact of change in demand and supply on equilibrium price. पहले आपको equilibrium प्राइस तो पता लगी है क्या होता है। सवाल यह है कि डिमांड और सप्लाई दोनों में अगर चेंज आ जाए तो equilibrium प्राइस का फिर क्या होगा। डिमांड और सप्लाई दोनों में ही अगर चेंज आ जाए तो equilibrium प्राइस का क्या होगा। तो दोनों में चेंज का मतलब ये हुआ आपका, पहले समझिए इस बात को। देखिए, change in both demand and change in both demand and supply. तो एक पॉसिबिलिटीज ये है कि दोनों इंक्रीज हो, दोनों क्या हो, इंक्रीज हो। तो ये हो सकता है कि दोनों एक चेंज का मतलब दोनों इंक्रीज हो रहे, दोनों बिल्कुल जितना डिमांड इंक्रीज हो उतना सप्लाई, या फिर ये भी हो सकता है ये डिमांड है और ये सप्लाई है, दोनों इक्वल चेंज आ रहा है, दोनों बराबर इंक्रीज हो जाए। ये भी हो सकता है कि डिमांड एंड सप्लाई में से डिमांड ज़्यादा चेंज हो जाए, इंक्रीज हो जाए, और सप्लाई जो है दोनों इंक्रीज हो रहे हो। तो पॉसिबिलिटी तो ये भी है कि दोनों इक्वल ही इंक्रीज हो, एक में से डिमांड ज़्यादा हो जाए सप्लाई कम हो जाए, ये पॉसिबिलिटीज है। होने को तो खैर ये भी हो सकता है डिमांड एंड सप्लाई। तो चेंज अगर आप कहोगे तो चेंज में तीन पॉसिबिलिटीज आ गई। अगर दोनों इंक्रीज हो रहे हैं तो मैं डिक्रीज वाली बात करूंगा, अभी रुक जाइए, पहले इंक्रीज वाला समझिए। तो अगर दोनों बढ़ रहे, चेंज आ रहा है तो या तो दोनों इंक्रीज हो रहा है, दोनों डिक्रीज हो रहा है। दोनों अगर इंक्रीज हो रहा है तो उसमें तीन पॉसिबिलिटीज है, दोनों इक्वल इंक्रीज हो रहा है, या डिमांड ज्यादा इंक्रीज हो रहा है सप्लाई भी इंक्रीज हो रहा है पर सप्लाई डिमांड कंपेरेटिवली कम हो रहा है, या फिर सप्लाई ज्यादा इंक्रीज हो गया डिमांड कम इंक्रीज हुआ। पर एक बात ध्यान रखना, जो ज्यादा होगा कॉम्पिटिशन उसमें ही क्रिएट होगा। तो आइए सबसे पहले आप मेरी बात समझिएगा, equilibrium प्राइस की मैं बात करता हूं।
ये मैं उस सिचुएशन को क्रिएट, उस सिचुएशन को समझा रहा हूं आपको जहां पर first situation when demand and supply दोनों में इक्वल चेंज आ रहा है, ठीक है, दोनों में चेंज क्या आ रहा है, इक्वल चेंज आ रहा है। तो आपको इस बात का आपको समझ में आना चाहिए, पहले मेरी बात समझिए। प्राइस, डिमांड एंड सप्लाई की अगर मैं बात करूं तो मान लीजिए तीस रुपये प्राइस है, तीन सौ डिमांड है और तीन सौ सप्लाई है, इक्विलिब्रियम के स्टेज पर हम लोग हैं। अब मान लो मार्केट में एकाएक डिमांड बढ़ गई पचास यूनिट से, तो तीन सौ पचास डिमांड हो गई, सप्लाई भी बढ़ गई तीन सौ पचास यूनिट। अब बताइए जरा मुझे कि जितनी डिमांड बढ़ी उतनी ही सप्लाई बढ़ी, तो अब बताओ मुझे एक्सेस कौन है दोनों डिमांड सप्लाई में से? कोई भी एक्सेस नहीं है। तो फिर जब ना ही तो कंज्यूमर में कंपटीशन होगा प्राइस बढ़ेगा, और ना ही सप्लायर में कंपटीशन होगा जो प्राइस कम होगा, तो equilibrium प्राइस पे कोई भी चेंज नहीं आएगा। क्लियर है? अब इसी बात को मैं डायग्राम से प्रूफ कर रहा हूँ। ये मेरे पास में ओरिजिन है, ये मेरे पास में वाई एक्सिस है और ये मेरे पास में एक्स एक्सिस है। क्लियर है जी, मेरी बात समझे? और मैं यहाँ पर बना रहा हूँ डिमांड कर्व, यहाँ पर मेरा है डिमांड कर्व और ये मैं चला रहा हूँ यहाँ पर सप्लाई कर्व, और ये मेरा equilibrium प्राइस है, ये मेरा equilibrium क्वांटिटी है। अब दोनों को मैं इंक्रीज कर रहा हूँ, तो आपको पता है दोनों को अगर मैं इक्वल इंक्रीज करूंगा तो आप भी इस बात को अच्छे से जानते हैं और समझते हैं कि फिर इसके जो है equilibrium प्राइस पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा अगर इक्वल बढ़ेगा तो। इसलिए ना आपके लिए डायग्राम गलत ना हो तो आप इसको बढ़ा लो, उसी प्राइस को रखो। अब यहाँ से एक डिमांड कर्व बनाओ, ठीक है, और इसी पॉइंट से एक सप्लाई कर्व निकालो, इसी पॉइंट से। देखो दोनों में इक्वल चेंज आया या नहीं आया। खैर आपका पहले equilibrium पॉइंट ई था, अब equilibrium पॉइंट ई वन हो गया, क्वांटिटी पहले से ज़्यादा मार्केट में आ गई है, बट बताइए प्राइस में कोई चेंज आया? प्राइस में कोई चेंज नहीं आया, तो इसलिए इसको इस तरीके से बना लो। अब दोनों में चेंज भी देखोगे ना, जितना इंक्रीज डिमांड हुआ है ठीक उतना ही इंक्रीज क्या हुआ, सप्लाई हुआ है, दोनों में इक्वल चेंज आया तो प्राइस में चेंज नहीं आता है। क्लियर है? सिचुएशन नंबर टू, खैर आज टाइम भी हो गया, बच्चों क्लासेस भी है, तो यहाँ पर मैं सिचुएशन नंबर टू, नेक्स्ट क्लास में समझूंगा, बट आप एक बार डायग्राम बना के देखना, प्रैक्टिस करना, और नेक्स्ट क्लास में सिचुएशन नंबर टू पर हम जाएंगे। Price constant increase in the demand and supply. चलिए पूरा कर ही देते हैं ना इसको, हम कर देते हैं पूरा। सेकंड स्टेज जो है डिमांड एंड सप्लाई दोनों ही इंक्रीज हो रहा है, बट डिमांड ज़्यादा हो रहा है और सप्लाई कम हो रहा है। तो यहाँ पर एक, एक एग्जांपल ले लीजिए प्राइस डिमांड एंड सप्लाई के।
हाँ जी शिवानी, हेलो,
हेलो।
हाँ हाँ शिवानी बोलिए।
हाँ सर, मुझे ये बोलना था कि अ, सर यूटिलिटी और डिफरेंस प्रॉपर्टी है नहीं, difference property important question please provide करवा दो।
इसके,
सो दैट प्रिपेयर कर ले अभी।
इसके वीडियो या फिर क्या?
इम्पोर्टेंट क्वेश्चन सर जो आप बोल रहे थे, मैंने इम्पोर्टेंट क्वेश्चन।
अच्छा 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 अच्छा, चलो ठीक है जी।
और सर इसकी पीडीएफ भी नहीं है, इसकी अ, जो सप्लाई वाले की पीडीएफ नहीं मिली और इसकी भी प्रोडक्शन वाले फंक्शन में भी पीडीएफ नहीं है।
उस, उसकी पीडीएफ नहीं मिली, ठीक है मैं अभी लगवा देता हूँ, एक दो बजे तक लग जाएँगे आपके।
ओके सर, और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन प्लीज प्रोवाइड कर दो जल्दी।
ठीक, ठीक है जी।
Okay sir.
हाँ जी देखिए ज़रा, प्राइस और आपके पास सप्लाई है, तो वही तीस रुपये प्राइस था, डिमांड तीन सौ यूनिट, सप्लाई मार्केट equilibrium में है, मार्केट सेट है जी। एकदम से क्या हुआ, एकदम से मान लीजिए कि डिमांड हो गया हमारा चार सौ यूनिट और सप्लाई भी बढ़ा है भैया, बट तीन सौ अस्सी यूनिट। तो अब दोनों इंक्रीज हुए हैं, बिल्कुल इंक्रीज हुए हैं, बट डिमांड में ज़्यादा इंक्रीज हुआ है। तो इस सिचुएशन में एक्सेस डिमांड की सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी और एक्सेस डिमांड में कंपटीशन किसमें क्रिएट हो जाएगा, कंज्यूमर्स में, और फिर वहां पर प्राइस इंक्रीज होगी, डिमांड डिक्रीज होगी, सप्लाई इंक्रीज होगी, और यहाँ पर आपके पास में डिमांड और सप्लाई दोनों पर आपका अपवर्ड मूवमेंट होगा जब तक कि ये equilibrium पॉइंट पे, मतलब कि एक न्यू, एक सॉरी, एक ये न्यू प्राइस पर चले जाएंगे। कैसे जरा देखो, ये आपके पास में है डिमांड सप्लाई, equilibrium प्राइस पहले सेट कर लीजिए, पहले equilibrium क्वांटिटी, पहले तो अपनी इस बात को आप सेट कर लीजिए। ओरिजिन हो गया, वाई हो गया, डिमांड हो गया और आपका सप्लाई हो गया, और ये आपके पास में एक्स एक्सिस हो गया। बताइए ज़्यादा दोनों बढ़ रहे हैं तो दोनों राइट वर्ड शिफ्ट होंगे, दोनों राइट वर्ड शिफ्ट होंगे, मानते हो इस चीज़ को आप? दोनों ही राइट वर्ड ही शिफ्ट होंगे ना, दोनों बढ़ रहे हैं तो। अब बताइए ज़्यादा कौन बढ़ा, ज़्यादा बढ़ा डिमांड, तो क्लियरली दिखाओ उसको, डिमांड में ज़्यादा चेंज आया है और सप्लाई में भी बढ़ा है, बट सप्लाई में डिमांड के बदले कम आया, तो क्लियर पता लगना चाहिए डिफरेंस। डिफरेंस क्लियर पता नहीं होगा तो आपका डायग्राम गलत होगा ही होगा, तो क्लियर कट पता होना चाहिए। देखिए दोनों ही आगे बढ़े हैं। मैं इस बात को मानता हूं कि जो मेरा जो डिमांड कर्व है वो नया डिमांड कर्व मेरा क्या आया है, वो डी वन एंड डी वन आया है, और जो नया सप्लाई कर्व है वो क्या है मेरे पास में एस वन और एस वन। आप देख पा रहे हैं कि डिमांड में कितना चेंज आया, दिस वन एंड सप्लाई में कितना चेंज, दिस वन। तो ज़्यादा ज़्यादा इंक्रीज कौन हुआ, ज़्यादा इंक्रीज डिमांड हुआ। तो अब जो नए कर्व आपस में कहाँ इंटरसेक्ट कर रहे हैं, नए कर्व यहाँ पर न्यू कर्व, तो अब आपकी equilibrium क्वांटिटी क्यू से क्यू वन हो गई और आपका equilibrium प्राइस पी से पी वन बढ़ गया, क्योंकि इस सिचुएशन में प्राइस बढ़ेगा ही बढ़ेगा, कंज्यूमर में कंपटीशन क्रिएट होगा, डिमांड ज़्यादा है तो मार्केट में प्राइस क्या होगी, प्राइस मार्केट में इंक्रीज होगी। तो आप देख पा रहे हैं कि पी से पी वन नया equilibrium प्राइस आएगा, बट यहाँ पे दोनों अगर इक्वल बढ़ रहा था तो प्राइस में कोई चेंज नहीं आया था, डिमांड बढ़ा, यहाँ पर आपका प्राइस भी इंक्रीज होगा। वो आप डायग्राम को इस तरीके से बनाइए कि आपका ऑटोमेटिक इंक्रीज जाएगा। कैसे कि आप जो ज़्यादा बढ़ रहा है उसको क्लियरली मेंशन करो, और आसपास रखोगे तो आपका डायग्राम उतना क्लियरली चीज़ें नहीं बता पाएगा। थर्ड सिचुएशन की अगर मैं बात करूं डिमांड एंड सप्लाई की, तो मान लीजिए डिमांड भी बढ़ा बट सप्लाई ही ज़्यादा बढ़ गया, तो आप क्या डायग्राम बनाने वाले हैं आप, आपको पता लग गया डायग्राम में आप क्या करने वाले हैं। पहली बात तो ये कि दोनों बराबर हैं, जिस हाथ में मेरा पेन है वो सप्लाई है, ठीक है, दोनों बराबर है, तो ये डिमांड बढ़ा और ये सप्लाई बढ़ा, तो अब बताइए ज़्यादा कौन है, सप्लाई है, एक्सेस सप्लाई है, कंपटीशन सप्लायर में क्रिएट होगा, और फिर प्राइस क्या होगी, डाउन होगी। अब प्राइस आपको पता है यहाँ पर भी दिखाना है आपको प्राइस कम कैसे होगी, demand supply equilibrium point where demand and supply is equal, equilibrium quantity, origin, price, quantity, y axis, x axis, demand curve and supply curve, equilibrium point. समझे? अब मुझे क्या दिखाना है इसमें, मुझे एक बात बतानी है इनको कि सप्लाई ज़्यादा बढ़ा है डिमांड कंपेरेटिवली, तो डिमांड को कम ही दिखाओ बढ़ता हुआ, फिर इसको ज़्यादा क्या दिखाना, तो ये डिमांड हो गया, सप्लाई ज़्यादा बढ़ते हुए दिखाओ, सप्लाई में ज़्यादा ग्रोथ दिखाओ, ज़्यादा राइट वर्ड शिफ्ट होते हुए दिखा दीजिए, ठीक है। तो बस ये ई था। अब नया कर्व यहाँ इंटरसेक्ट हो रहा है तो ये ई वन हो गया, और ये आपके पास में क्या हो गया, पी वन हो गया, ये हमारा क्यू वन हो गया। तो देख रहे हैं आपके पास प्राइस क्या हुआ, प्राइस कम हुआ, ठीक है जी। ये बात समझ में आ गई आपको? कोई डाउट है तो प्लीज़ पूछिए, क्लियर है कोई डाउट? तो यहाँ पर हमने क्या पढ़ा कि जब डिमांड एंड सप्लाई दोनों में चेंज होगा तो equilibrium प्राइस का क्या होगा, जब दोनों में इक्वल चेंज होगा तो नो चेंज, जब डिमांड में ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा सप्लाई कंपेरेटिवली तो equilibrium प्राइस इंक्रीज हो जाएगा, और जब सप्लाई ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी डिमांड कंपेरेटिवली तो सब प्राइस जो है डिक्रीज हो जाएगा, ये चेंज आएगा equilibrium प्राइस में। तो ये वही क्वेश्चन आपके सामने था कि impact of change in the demand and supply on equilibrium price. तो आप देख पा रहे हो कि सप्लाई कम चेंज आ रहा है बट डिमांड में ज़्यादा इंक्रीज हुआ, तो यहाँ पे प्राइस इंक्रीज हो गया।
दोनों में जब इक्वल चेंज आया तो प्राइस में नो चेंज, और जब सप्लाई में ज़्यादा चेंज आया तो प्राइस आपका डिक्रीज हुआ। तो ये उन्हीं बातों को तो आपके सामने लिख रहा है। क्लियर है जी, समझे? अब है कि, अ, डिक्रीज अगर हो गए दोनों में, डिमांड एंड सप्लाई दोनों डिक्रीज होगा तो क्या होगा, तो इस पे कल चर्चा करेंगे कल की क्लास में। और एप्लीकेशन एंड चलिए कल के सेशन में ही मैं इसको कर पाऊंगा। कल एक्सेस सप्लाई वाला ही केस है हमारा, और इसके पॉइंट्स की बात करते हैं कल। इस पॉइंट्स को मैं एक बार रिवीजन मार करके इस पॉइंट पे आऊँगा, और कल हम बात करेंगे इस क्वेश्चन की। देन फिर हम पढ़ेंगे एप्लीकेशन डिमांड एंड सप्लाई। चल रहा है आपका एप्लीकेशन डिमांड एंड सप्लाई, इसमें कुछ एक दो क्वेश्चंस और करेंगे तो कल में भी खत्म कर दें या तो परसों हम एप्लीकेशन डिमांड एंड सप्लाई भी खत्म कर देंगे। Chapter number 3, चैप्टर नंबर 4 ऑलरेडी खत्म है हमारा यूटिलिटी, चैप्टर नंबर 5 भी हमारा खत्म है और प्रोडक्शन फंक्शन भी हमारा खत्म है। तो बस कोशिश पूरी है, जल्दी तो नहीं बट आराम से ऐसे ही चले। बट आपका कोर्स आपको मैं लेके नहीं जाना चाहता क्योंकि आपका एंड ऑफ नवंबर में एग्जाम्स स्टार्ट हैं, तो मैं ये मानता हूँ कि अगर आपका नेक्स्ट वीक कोई एग्जाम है तो आप पूरा वीक उसी को लगा देंगे, कोई दूसरा सब्जेक्ट या कोई क्लास लेना भी आप पसंद नहीं करेंगे, वो आपके लिए बड़ा इरिटेटिंग होगा। इसलिए मैं चाह रहा हूँ कि आपका कोर्स जो है एग्जाम से 1 वीक पहले आपका वाइंड अप हो जाए, अच्छे से चीज़ें खत्म हो जाए। यूटिलिटी में आपको जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ना है वो पढ़ना है आपको कंज्यूमर सरप्लस। अभी थोड़ा सा वेट कर लीजिए, मैं यूटिलिटी का बता देता हूँ कौन कौन सा है, मैं अभी बता रहा हूँ मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।